मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मुझे आपको हिंदी जिखाना बहुत अच्छा लगता है मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप मुझसे हिंदी में बात करते हैं आपके प्यारे प्यारे कमेंट पढ़कर मुझे बहुत प्रसंता होती है और आप अच्छा लिखकर मेरा उत्सा और बढ़ाते हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं आपको बताती हूँ अपनी मन पसंद फिल्म के बारे में मेरी मन-पसंद फिल्म है चांधनी इसमें अभी नेत्री है श्री देवी और उनके साथ है रिशी कपूर और विनोद खना अब ये 3ग अलाकार इस दुनिया में नहीं रहे हैं चांधनी फिल्म काफी पूरानी फिल्म है 1990 के आसपास की फिल्म है ये चांदनी फिल्म में श्री देवी का नाम है चांदनी और वह है एक बहुत ही चुलबुली, सुन्दर, नटखट लड़की है जिसे नृत्ते करने का बहुत शौंक है और रोहित रिशी कपूर उनसे प्यार करने लगते हैं। रिशी कपूर एक अमीर परिवार से हैं और रिशी कपूर के परिवार वाले चांदनी को जदा पसंद नहीं करते लेकिन फिर भी रिशी कपूर उनसे सगाई करते हैं। फिर किसी एक दुर घटना में वो अपाहिज हो जाते हैं, वे चलने लायक नहीं रहते हैं, चांदनी रोज उनके घर आती है, उनका ख्याल रखती है, लेकिन रोहित के घर वाले उसे तरा तरा की बाते सुनाते हैं, ताने मारते हैं, ये सब रोहित को बहुत बुरा लगता है और रोहित चांदनी को अपनी जिन्दगी से दूर कर देते हैं वो उसे कहते हैं कि तुम्हारी विज़े से ही मेरी ये हालत हुई है इसलिए तुम चली जओ यहां से अब मैं तुम से प्यार नहीं करता, तुम चली जओ चांदनी बहुत रोती है लेकिन चली जाती है चली जाती है किसी दूसरे शहर और वहाँ नौकरी करने लगती है जहां नौकरी करती है वहाँ उनके बॉस वो चांदनी को पसंद करने लगते हैं और उससे शादी करना चाहते हैं उधर रोहित, चांदनी को बहुत याद करते हैं और कोशिश करते हैं ठीक होने की और ठीक हो जाते हैं फिल्म वो ढूंडते हैं कि चांदनी कहा है और चांदनी के पास आते हैं चांदनी उन्हें ठीक देखकर बहुत खुश होती है और रोहित चांदनी से कहते हैं कि वे उनसे शादी करना चाते हैं तब ही चांदनी को याद आता है कि उसकी शादी तो उसके बॉस से होनी तेह हो गई है। अब आगे क्या होता है? यह आप फिल्म में देखिएगा। मुझे यकीन है आपको यह फिल्म बहुत अच्छी लगेगी। भारतिय सेनमा में श्री देवी बहुत ही प्रसिद अभिनेतरी हैं। उन्हें फिल्मों की रानी तक कहा जाता है। मेरे ख्याल से उनकी जैसी अधा खारा तो शायद ही कोई होगी बॉलिवुड में। बाकी और भी बहुत सारी अभिनेतरियां हैं जो अच्छी हैं। श्रद्धा कपूर भी अच्छी हैं। आप बताईए आपको कौनसी अभिनेतरी पसंद है। फिर मिलेंगे मेरे नए वीडियो के साथ। आप हिंदी सीखते रही है।